नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा। आज से नवरात्र आरंभ हो रहे हैं। नवरात्र क्या है, क्यों करते हैं नवरात्र, क्यों रखना चाहिए नवरात्र में व्रत, नवरात्र के पहले दिन किस देवी की आराधना करें और कैसे करें पूजा आराधना, कौन सा मंत्र होना चाहिए, ये सारी जानकारी मैं आज आपको दूंगा। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि किस प्रक्रिया, किस विधि से आप नवरात्र में देवी के अलग अलग स्वरूपों की अलग अलग दिन में आराधना करें। और साथ ही साथ इस बार मैं आपके लिए बहुत ही खास चीज लेकर के आया हूं। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इस नवरात्र का आप ज्यादा से ज्यादा लाभ कैसे ले सकते हैं। नवरात्र में देवी के अलग अलग स्वरूपों की आराधना के साथ किस प्रकार आप महाविद्या के स्वरूपों की आराधना करें जिससे आपका जीवन जो है वो परम पवित्र बन जाए, जीवन के सभी कष्टों और दुखों से आपको मुक्ति मिले। आइए सबसे पहले बताता हूं कि नवरात्र है क्या। नवरात्रि अर्थात नौ पावन, दुर्लभ, दिव्य व शुभ रातें। नवरात्रि शब्द जो है वह संस्कृत से लिया गया हुआ शब्द है। मुख्यतः यह पर्व वर्ष में दो बार मनाया जाता है। शक्ति की उपासना का ये पर्व चैत्रीय नवरात्र प्रतिपदा से नवमी तक निश्चित नौ तिथि, नौ नक्षत्र, नौ शक्तियों की नवदा भक्ति के साथ सनातन काल से ही मनाया जाता रहा है। शास्त्रानुसार यह पर्व वर्ष में चार बार आता है: वासांतिक, आषाढ़ीय, शारदीय और माघीय नवरात्र, जिनमें से दो सबसे ज्यादा प्रचलित नवरात्र हैं और प्रभावकारी हैं, प्रभावशाली और लाभकारी भी हैं। एक है शारदीय नवरात्र, दूसरा है चैत्रीय नवरात्र जो आज से हम मना रहे हैं। बाकी दो गुप्त दो जो नवरात्र हैं उन्हें गुप्त नवरात्र कहते हैं, क्योंकि उनका विधान या उनकी जानकारी या उनका प्रचलन आम जनमानस में कम ही है। इसका कारण यह है, इसीलिए इन्हें गुप्त कहा गया। और इसको सबसे ज्यादा मनाते हैं जो साधक होते हैं, देवी की उपासना, शक्ति साधना करते हैं, जो साधक तपस्वी होते हैं, संत होते हैं, वो उन गुप्त नवरात्रों में अपनी साधना अवश्य करते हैं। इसमें तंत्र क्रियाएं बहुत ज्यादा होती हैं। इन नवरात्रियों को शक्ति की उपासना के लिए सबसे ज्यादा प्रशस्त और लाभकारी माना गया है। इन चारों नवरात्रियों में ये जो दो नवरात्रियां हैं वो सबसे ज्यादा प्रमुख हैं। इनमें आद्य शक्ति की साधना एवं उपासना की महिमा अपरंपार बताई गई है। यही कारण है कि संपूर्ण भारत ही नहीं, विदेशों में रह रहे भारतीयों के बीच में भी यह पर्व काफी महत्वपूर्ण और लोकप्रिय हो गया है। नवरात्रि के नौ पुण्य रातों में तीन देवी देवियों की सबसे ज्यादा आराधना होती है और ये उनके ही अलग अलग स्वरूप हैं जिनको हम लोग नौ देवी के स्वरूप में जानते हैं। वो तीन देवी कौन हैं जिनके अलग अलग स्वरूप हैं? वो देवी हैं माँ पार्वती, माँ लक्ष्मी और सरस्वती। इन्हीं के अलग अलग स्वरूपों की पूजा करते हैं हम लोग, जिन्हें हम नवदुर्गा के नाम से जानते हैं। वस्तुतः इस सृष्टि का सृजन, पालन एवं संहार करने वाली वह आद्य शक्ति माता एक ही है।
उसी के लोक कल्याणकारी रूप को हम लोग दुर्गा के नाम से जानते हैं। तंत्र आगम शास्त्रों के अनुसार वह संसार के प्राणियों को दुर्गति से निकालती है, अतः दुर्गा दुर्गति नाशिनी कहलाती है। देवी का पहला स्वरूप, जिस स्वरूप की आराधना आज हम लोग कर रहे हैं, उन्हें शैलपुत्री के नाम से जाना जाता है। यही नवदुर्गाओं में प्रथम दुर्गा है। पर्वतराज हिमालय के घर में पुत्री के रूप में उत्पन्न होने के कारण या जन्म लेने के कारण इनका नाम शैलपुत्री पड़ा था। नवरात्रि पूजन के प्रथम दिन इन्हीं की पूजा और उपासना की जाती है। इस प्रथम दिन में, आज के दिन में जो भी उपासना में योगी अपने मन को मूलाधार चक्र में स्थापित करते हैं, ये जो प्रक्रिया है मूलाधार चक्र आपने कई बार सुना होगा। ये नवरात्र के नौ दिनों में हमारे अंदर की जो शक्ति है या कुंडलिनी जागरण जिसे कहते हैं, ये उस योग साधना की भी प्रक्रिया आरंभ हो जाती है। तो आज जो भी साधना करता है माता की, वह अपने मन को मूलाधार चक्र में स्थापित करता है, यानी कुंडलिनी जागरण का प्रथम चक्र है वो आज उसे प्राप्त होता है। प्रथम नवरात्रि के दिन में माँ के चरणों में गाय का शुद्ध घी उसको अर्पित करना चाहिए किसी भी साधक को। इसे अर्पित करने से आपको आरोग्यता और माता का आशीर्वाद मिलता है, साथ ही साथ आपका शरीर जो है वह निरोगी भी रहता है। अब मैं आपको बताता हूं कि आज आप माता के इस प्रथम स्वरूप का आवाहन कैसे करें और देवी का ध्यान कैसे करें। देवी के ध्यान के लिए आपको इस मंत्र का प्रयोग करना चाहिए। देवी प्रपन्नार्तिहरे प्रसीद प्रसीद मातर जगतोखिलस्य प्रसीद विश्वेश्वरी पाहि विश्वम त्वमीश्वरी देवी चराचरस्य। इस प्रकार से भगवती से प्रार्थना कर भगवती के शरणागत हो जाएं। देवी कई जन्मों के पापों का संहार करके भक्तों को तार देती है। वही जननी सृष्टि की आदि अंत और मध्य है। अब क्रम आता है देवी से प्रार्थना करने का। अब आप देवी से प्रार्थना किस मंत्रों से करेंगे मैं आपको वो भी बताता हूँ। शरणागत दीनार्थ परित्राणाय परायणे सर्वस्यातिहरे देवी नारायणी नमोस्तुते। इस मंत्र के साथ आप देवी की आज आराधना करिए और यथासंभव इस मंत्र का आपको आज जाप भी करना चाहिए। कम से कम एक सौ आठ बार इस मंत्र का जाप सुबह और शाम दोनों समय में यदि आप करते हैं तो देवी का प्रथम स्वरूप जो माँ शैलपुत्री का स्वरूप है वह अपनी कृपा से आपको परिपूर्ण करता है और आपके परिवार के सभी प्रकार के कष्टों को वो दूर कर देती हैं। तो ये तो रहा माता के प्रथम स्वरूप को आपको कैसे पूजना है, क्या है नवरात्र का महात्म और किस प्रक्रिया से आप पूजा करें, ये मैंने आपको बताया। साथ ही साथ मैं आपको आज ये भी जानकारी दूंगा कि आप महाविद्या के किस स्वरूप की आराधना करें और उनकी साधना और आराधना प्रक्रिया क्या हो। नमस्कार, आज नवरात्रि की द्वितीय तिथि है, यानी आज नवरात्र पर्व का दूसरा दिन है। नवरात्र पर्व के दूसरे दिन मां ब्रह्मचारिणी की पूजा और अर्चना की जाती है।
साधक इस दिन अपने मन को माँ के चरणों में लगाते हैं। ब्रह्म का अर्थ है तपस्या और चारिणी अर्थात आचरण करने वाली। इस प्रकार ब्रह्मचारिणी का अर्थ हुआ कि तप का आचरण करने वाली, अर्थात ब्रह्म समान तप का आचरण करने वाली। माता का जो स्वरूप है वह बड़ा ही दिव्य स्वरूप है। इनके दाहिने हाथ में जप की माला है, बाएं हाथ में कमंडल है और एक साधक के समान, जिस तरीके से आपने भगवान ब्रह्मा का स्वरूप देखा होगा, वो एकदम श्वेत उज्जवल से वस्त्र पहनते हैं, एकदम सादे सफेद वस्त्र पहनते हैं, एक साधक का स्वरूप रखते हैं। ठीक उसी प्रकार से माँ ब्रह्मचारिणी जो है वो अपना स्वरूप रखती हैं, सफेद साड़ी पहनती हैं। प्रत्येक सर्वसाधारण के लिए आराधना योग जो मैं मंत्र बताने जा रहा हूं वो श्लोक जो है बेहद सरल स्पष्ट है, इसका अर्थ बहुत स्पष्ट है। माँ जगदम्बे की भक्ति पाने के लिए नवरात्रि के द्वितीय तिथि में इनका जाप अवश्य करना चाहिए। ये मंत्र इस प्रकार है: या देवी सर्वभूतेषु ब्रह्मचारिणी रूपेण संस्थितां नमस्तस्यै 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 नमो नमः। अर्थात मैं माता के स्वरूप को प्रणाम करता हूँ, आपको नमस्कार है, नमस्कार है, नमस्कार है। आप अपनी कृपा से हमें ओतप्रोत करें, हमारे कष्टों को दूर करें। इस दिन साधक कुंडलिनी शक्ति को जागृत करने के लिए भी साधना करते हैं, जिससे उनका जीवन जो है सफल हो सके और अपने सामने आने वाली किसी भी प्रकार की बाधा का वह सामना बहुत ही आसानी से कर सके। माँ दुर्गा जी का यह दूसरा स्वरूप भक्तों और सिद्धों को अनंत फल देने वाला है। इनकी उपासना से मनुष्य में तप, त्याग, वैराग्य, सदाचार, संयम की वृद्धि होती है। जीवन के कठिन संघर्ष में भी उनका मन कर्तव्य पथ से विचलित नहीं होता, ऐसी कृपा माँ ब्रह्मचारिणी की होती है। माँ ब्रह्मचारिणी देवी की कृपा से उसे सर्वस्व सिद्धि और विजय की प्राप्ति होती है। दुर्गा पूजा के दूसरे दिन इन्हीं के स्वरूप की उपासना की जाती है। इस दिन साधक का मन जो है वह स्वाधिष्ठान चक्र में शिथिल होता है, यानी स्थापित होता है। इस चक्र में अवस्थित मन वाला व्यक्ति जो है वो योगी कृपा और भक्ति को प्राप्त करता है। इस दिन ऐसी कन्याओं का पूजन किया जाता है जिनका विवाह तो तय हो गया हो लेकिन अभी उनका विवाह हुआ नहीं हो, अर्थात उनकी शादी अभी नहीं हुई हो। उन्हें अपने घर पर बुला करके सादर आप आमंत्रित करें, उसके पश्चात उनका पूजन करें और कुछ भोजन करा करके वस्त्रालंकरण के साथ, पात्र आदि के साथ आप उन्हें भेंट दे करके उनका आप उनको आप विदा करें। माँ का प्रिय भोग जो है वह शक्कर है, अर्थात आज की तिथि में आपको शक्कर का भोग, शहद का भोग माता को लगाना चाहिए। इससे आपके तप में वृद्धि होती है और आपकी आयु निरंतर बढ़ती रहती है। किसी भी प्रकार का रोग और शोक आपको परेशान नहीं करता। तो ये तो रहा माता के द्वितीय स्वरूप की साधना और आराधना की प्रक्रिया से जुड़ा हुआ सारा विवरण। अब मैं आपको ये बताऊंगा कि आज आपको कौन से महाविद्या के स्वरूप की आराधना किस विधि से करनी है। आज नवरात्रि तिथि का तीसरा दिन है। आज मैं आपको बताऊंगा कि नवरात्रि तिथि में तीसरे दिन आपको किस स्वरूप की आराधना करनी है और उनकी आराधना की विधि क्या हो।
माँ दुर्गा जी की तीसरी शक्ति का नाम चंद्रघंटा है। नवरात्रि उपासना में तीसरे दिन इनकी पूजा का अत्यधिक महत्व बताया गया है और इस दिन इन्हीं के विग्रह का पूजन आराधन किया जाता है। माँ चंद्रघंटा की कृपा से अलौकिक वस्तुओं के दर्शन होते हैं, दिव्य सुगंधियों का अनुभव होता है तथा विविध प्रकार की दिव्य ध्वनियां आपके कर्णों में सुनाई देती हैं। ये क्षण किसी भी साधक के लिए अत्यंत सावधान रहने के होते हैं, क्योंकि ये उस बात के द्योतक हैं, ये उस बात के लक्षण हैं कि आप जो साधना कर रहे हैं, अगर आपको ये अनुभव होता है कि आपके कान में आपको कुछ संगीतमय ध्वनियाँ सुनाई दे रही हैं या आपको कुछ अजीब सी, कुछ अच्छी सी सुमधुर सुगंध आने लगी अचानक इत्र की, सेंट की, परफ्यूम की, तो ये समझ लीजिए कि देवी की कृपा जो है वो आपके ऊपर आने लगी है और आपकी जो साधना प्रक्रिया है वह बिल्कुल सही मार्ग पर आगे बढ़ रही है। तो जब आपको ऐसा अनुभव हो तो इस अनुभव को प्राप्त करके आप अपनी साधना के लिए और ज़्यादा सचेत हो जाइए और अलर्ट हो जाइए, क्योंकि अब आप बिल्कुल सही मार्ग पर बढ़ रहे हैं, इसमें किसी भी प्रकार की बाधा नहीं आनी चाहिए। माँ का ये जो स्वरूप है वह परम शांतिदायक और कल्याणकारी स्वरूप है। माता के मस्तक पर घंटे के आकार का अर्धचंद्र स्थापित है, इसी कारण से इन्हें चंद्रघंटा देवी कहा जाता है। इनके शरीर का रंग स्वर्ण के समान चमकीला है। माता के दस हाथ हैं। इनके दसों हाथों में खड्ग आदि शस्त्र तथा बाण आदि अस्त्र विभूषित हैं। इनका वाहन सिंह है। इनकी मुद्रा युद्ध के लिए उद्यत रहने वाली है, अर्थात ये जो युद्ध की मुद्रा है आपके ऊपर आने वाले किसी भी काल को टालने के लिए माता तत्पर रहती हैं, ऐसा स्वरूप मानना चाहिए। हमें चाहिए कि अपने मन, वचन और कर्म एवं काया को विहित विधि विधान के अनुसार पूर्णतः परिशुद्ध करके और पवित्र मन के साथ माँ चंद्रघंटा के शरणागत होकर के उनकी उपासना और आराधना करें, उसमें आप तत्पर रहें। उनकी उपासना से हम समस्त सांसारिक कष्टों से विमुक्त होकर के सहज ही परम पद के अधिकारी बन सकते हैं। हमें निरंतर उनके पवित्र विग्रह को ध्यान में रखते हुए साधना की ओर अग्रसर होने का प्रयत्न करना चाहिए। उनका ध्यान हमारे इहलोक और परलोक दोनों के लिए परम कल्याणकारी और सद्गति देने वाला होता है। प्रत्येक सर्वसाधारण के लिए आराधना योग्य ये मैं जो सरल सा मंत्र आपको बता रहा हूं, इसका अर्थ बहुत ही स्पष्ट है। मां जगदम्बे की भक्ति पाने के लिए किसी भी साधक को इस मंत्र को कंठस्थ कर लेना चाहिए और नवरात्र की आज तृतीया तिथि में इसका जाप आपको अवश्य करना चाहिए। यह मंत्र इस प्रकार है: या देवी सर्वभूतेषु चंद्रघंटा रूपेण संस्थितां नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इसका अर्थ बेहद सरल है, अर्थात हे माँ सर्वत्र विराजमान और चंद्रघंटा के रूप में प्रसिद्ध माँ अम्बे, आपको मेरा बार बार प्रणाम है। या आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि मैं आपको बारंबार प्रणाम करता हूँ, हे माँ तुझे सब पापों से मुझे मुक्ति देनी है।
इस दिन किसी कन्या को बुला करके यदि आप उसका पूजन करते हैं तो बहुत अच्छा लाभ मिलता है और पूजन करने के बाद आपको उसे कुछ भोजन भी अवश्य कराना चाहिए। भोजन में प्रमुख तौर पर दही और हलवे का भोग होना बहुत ज़्यादा अनिवार्य है। भेंट में कलश और मंदिर की घंटी का भेंट करना आज की तिथि में बहुत अच्छा लाभ देता है। माता को यदि आपको भोग लगाना है तो विशेष भोग जो आप अर्पित करेंगे वो दूध से बना हुआ कोई नैवेद्य होना चाहिए, कोई खोए का मिष्ठान हो या फिर घर में आप माता के लिए खीर भी भोग लगा सकते हैं बना करके अपने हाथों से साफ सफाई से बनाइए, माता को अर्पित करें और उसका कुछ अंश जो है किसी ब्राह्मण को दान करें। इससे आपको अपने दुखों से मुक्ति मिलेगी और परमानंद की प्राप्ति होती है। तो ये तो थी तृतीया तिथि में मां चंद्रघंटा की पूजा आराधना की सारी संपूर्ण विधि। अब मैं आपको बताऊंगा कि महाविद्या के किस स्वरूप की आज आप तृतीया तिथि में और किस विधि के अनुसार आराधना करें। नमस्कार, आज चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि है, अर्थात नवरात्र का चौथा दिन। चतुर्थी तिथि के दिन मां कूष्मांडा की आराधना की जाती है। इनकी उपासना से सिद्धियों में निधियां प्राप्त होती हैं और उसके साथ साथ आपके समस्त रोग शोक दूर होकर के आयु और यश की वृद्धि होती है। नवरात्रि में चतुर्थी दिन जो मैं मंत्र आपको अब बताने जा रहा हूं, इस मंत्र का यदि आप जाप करते हैं तो आपको बहुत अच्छा लाभ मिलता है, अनंत फलों की प्राप्ति होती है। यह मंत्र इस प्रकार है: या देवी सर्वभूतेषु कूष्मांडा रूपेण संस्थितां नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इसका अर्थ यह है कि हे माँ, सर्वत्र विराजमान और कूष्मांडा के रूप में प्रसिद्ध अम्बे, मैं आपको बार बार प्रणाम करता हूँ। आप मेरे सारे कष्टों को दूर करें, मुझे पा, पापों से, मेरे जो भी पाप हैं, जो भी जाने अनजाने में मेरे से भूल या चूक हो गई है, आप उसे क्षमा करके अपनी शरण में मुझे स्थान दें। अपनी मंद हल्की हंसी के द्वारा अंड अर्थात ब्रह्मांड को उत्पन्न करने के कारण इन्हें कूष्मांडा देवी के रूप में जाना जाता है। संस्कृत भाषा में कूष्मांडा को कुम्हड़ा कहते हैं। जैसे आपने देखा होगा कुम्हड़ा जो हम लोग सब्जियों में प्रयोग करते हैं, बलियों में कुम्हड़े की बलि इन्हें सर्वाधिक प्रिय है, इस कारण से भी मां कूष्मांडा कहलाती है। जब सृष्टि का अस्तित्व नहीं था तब इन्हीं देवी ने ब्रह्मांड की रचना की थी, अतः यही सृष्टि की आदि स्वरूपा आदि शक्ति माता है। इनका निवास सूर्यमंडल के भीतर के लोक में बताया गया है। वहां निवास कर सकने की क्षमता और शक्ति केवल यदि किसी में है तो मां कूष्मांडा में ही है। इनके शरीर की कांति और प्रभा भी सूर्य के समान ही दैदीप्यमान है। इनके तेज और प्रकाश से दसों दिशाएं प्रकाशित हो रही हैं। ब्रह्मांड की सभी वस्तुओं और प्राणियों में अवस्थित तेज मां कूष्मांडा की ही छाया है। माता की आठ भुजाएं हैं। ये जो आठ भुजाएं हैं, इसी कारण से माता जो है अष्टभुजा के नाम से भी विख्यात है।
इनके सात हाथों में क्रमशः कमंडल, धनुष, बाण, कमल पुष्प, अमृतपूर्ण कलश, चक्र तथा गदा है और आठवें हाथ में सभी सिद्धियों और निधियों को देने वाली जपमाला है। माता का वाहन सिंह बताया गया है। माँ कूष्मांडा की उपासना से भक्तों के समस्त रोग शोक मिट जाते हैं। इनकी भक्ति से आयु, यश, बल और आरोग्य की वृद्धि होती है। माँ कूष्मांडा अत्यंत सेवा और भक्ति से प्रसन्न होने वाली देवी हैं। यदि मनुष्य सच्चे हृदय से इनके शरणागत बन जाए तो फिर उसे अत्यंत सुगमता से परम पद की प्राप्ति हो सकती है। माँ कूष्मांडा की उपासना मनुष्य को आदियों व्याधियों से सर्वथा विमुक्त करके उसे सुख, समृद्धि और उन्नति की ओर ले जाने वाली है। अतः अपने लौकिक पारलौकिक उन्नति चाहने वाले किसी भी व्यक्ति को, किसी भी साधक को माता की उपासना में सदैव तत्पर रहना चाहिए। इस दिन जहां तक संभव हो किसी तेजस्वी महिला का पूजन करना चाहिए। उन्हें भोजन में दही हलवा खिलाना बहुत श्रेयस्कर माना गया है। इसके बाद फल, सूखे मेवे, सौभाग्य का सामान यानी जो भी आपके सुहाग सामग्री है उसको भेंट करना चाहिए, जिससे माता की कृपा आपको प्राप्त हो सके और मनोवांछित फल की प्राप्ति हो सके। आपके मन में कोई भी संकल्प हो, आप उस संकल्प के साथ यदि ये दान करते हैं, किसी सुहागिन स्त्री को, तेजमयी स्त्री की आप पूजा करती हैं तो आपको बहुत अच्छा लाभ मिलता है। अब मैं आपको बताता हूं कि मां कूष्मांडा को प्रिय भोग कौन सा आपको आज की दिनचर्या में अर्पित करना है। हमारे शास्त्रों में बताई गई विधि के अनुसार माता कूष्मांडा को यदि कुछ प्रिय है तो वह है मालपुए का भोग। तो आज की दिनचर्या में किसी भी देवी मंदिर में जाकर के माँ कूष्मांडा को पूरी श्रद्धा के साथ आप आ, मालपुए का भोग अर्पित करें और उसका कुछ अंश किसी ब्राह्मण को दान करना चाहिए। ऐसा करने से आपको विद्या, बुद्धि और तेज की प्राप्ति होती है। माँ कूष्मांडा आपका कल्याण करती हैं। जय माँ कूष्मांडा। नमस्कार। आज चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि है, अर्थात नवरात्रि का पांचवा दिन। नवरात्रि का पांचवा दिन होता है माता स्कंद की पूजा करने का, अर्थात स्कंद माता की उपासना का आज बहुत ही विशेष दिन है। स्कंद माता की आराधना करने से, साधना करने से मोक्ष के द्वार खुल खुल जाते हैं और माता की कृपा से आपको परम सुख की प्राप्ति होती है। माँ अपने भक्तों की समस्त इच्छाओं की पूर्ति करती हैं। श्रुति और स्मृति से युक्त छांदोग्य उपनिषद के प्रवर्तक श्री सनत कुमार जी की माता भगवती का नाम स्कंद है। अतः उनकी माता होने से कल्याणकारी शक्ति के अधिष्ठात्री देवी को पांचवी दुर्गा स्कंद माता के रूप में पूजा जाता है। नवरात्रि में पांचवें दिन इनकी पूजा अर्चना का विशेष विधान हमारे शास्त्रों में है। अपने सांसारिक स्वरूप में यह देवी सिंह की सवारी पर विराजमान है तथा चतुर्भुज इस दुर्गा का स्वरूप दोनों हाथों में कमलदल लिए हुए और एक हाथ से अपनी गोद में ब्रह्म स्वरूप श्री सनत कुमार जी को लिए हुए हैं। यह दुर्गा समस्त ज्ञान, विज्ञान, धर्म, कर्म, कृषि, उद्योग सहित पंच आवरणों में समाहित विद्यावाहिनी दुर्गा भी कहलाती हैं।
अब मैं आपको बताता हूं कि आज आप स्कंद माता को कौन सा भोग अर्पित करेंगे। यह सर्वसत्य है कि अपने आराध्य की पूजा के बाद, पूजा करने के बाद उन्हें भोग अर्पित किया जाता है। माता को, स्कंद माता को आज की तिथि में केले का भोग बहुत प्रिय है, जो आपको अर्पित करना चाहिए। केले का भोग आज अर्पित करने से आपको निरोगी काया की प्राप्ति होती है। अब मैं आपको बताता हूं कि आज स्कंद माता की आराधना के लिए आपको किस विशेष मंत्र का जाप करना है जिससे आपको शक्ति की प्राप्ति हो सके। इस मंत्र को आप इस प्रकार से जाप करेंगे। सृष्टि स्थिति विनाशानाम शक्तिभूते सनातनी गुणाश्रये गुणमये नारायणी नमोस्तुते। आप माता से प्रार्थना करें कि हे माँ, तुम सृष्टि के पालन करता हो, संहार करने वाली शक्ति भूता सनातनी देवी हो, आपके गुणों के आधार पर आप सर्वमयी हो, सर्वगुणमयी हो, हम आपको प्रणाम करते हैं। हे माँ नारायणी, आप हमारा कल्याण करें। इस प्रकार से आज आप माता की आराधना करें और निश्चित ही आपको सद्गुणों की प्राप्ति होगी। माँ आपकी सुरक्षा अवश्य करेंगी। जय माँ दुर्गे। नमस्कार। आज नवरात्र की षष्ठी तिथि है, यानी माँ कात्यायनी का दिन। माँ दुर्गा के छठे स्वरूप का नाम कात्यायनी है, अतः आज पूरे हर्षोल्लास के साथ माँ कात्यायनी की पूजा की जा रही है। यह दुर्गा देवताओं के और ऋषियों के कार्यों को सिद्ध करने के लिए महर्षि कात्यायन के आश्रम में प्रकट हुई थी। महर्षि ने उन्हें अपनी कन्या के स्वरूप में पालन पोषण किया। साक्षात दुर्गा स्वरूप इस छठी देवी का नाम कात्यायनी पड़ गया है तब से। यह दानवों और असुरों तथा पापी जीवधारियों का नाश करने वाली देवी भी कहलाती हैं। वैदिक युग में यह ऋषि मुनियों को कष्ट देने वाले प्राणघातक दानवों को अपने तेज से ही नष्ट कर दिया करती थी। सांसारिक स्वरूप में यह शेर यानी सिंह पर सवार चार भुजाओं से सुसज्जित आभा मंडल युक्त देवी कहलाती हैं। इनके बाएं हाथ में कमल और तलवार, दाहिने हाथ में स्वास्तिक और आशीर्वाद की मुद्रा अंकित है। इनकी आराधना से भक्त का हर काम सरल एवं सुगम हो जाता है। चंद्रहास नामक तलवार के प्रभाव से जिनका हाथ चमक रहा है, श्रेष्ठ सिंह जिनका वाहन है, ऐसी असुर संहार कारिणी देवी कात्यायनी समस्त जग का कल्याण करें। माँ कात्यायनी का जो प्रिय भोग है वो आज की दिनचर्या में शहद का भोग अर्पित किया जाता है। तो आज की दिनचर्या में आपको माता को शहद का भोग अर्पित करना चाहिए, जिससे आपके आकर्षण शक्ति में वृद्धि होगी। आयुर्वेदिक औषधीय गुण से भी परिपूर्ण मानी गई है माता कात्यायनी। तो आज की दिनचर्या में अगर कोई औषधि अर्पित करते हैं तो आपने सुना होगा अंबा, अंबालिका या अंबिका जिसे हम जानते हैं, ये बहुत ही स्वास्थ्यवर्धक मानी जाती है। आम भाषा में इसे मोइया या माचिका भी कहते हैं। ये वात, कफ, पित्त इस तरीके के विकार को नाश करने वाली है, कंठ के रोगों से मुक्ति देती है। खासतौर पे जिन कन्याओं के विवाह में बाधा आती है उनको आज की तिथि में माँ कात्यायनी की आराधना करनी चाहिए। माँ कात्यायनी को महामाया बताया गया है।
हमारे शास्त्रों में जो मंत्र मिलते हैं माता कात्यायनी की आराधना के, वो है कात्यायनी महामाये महायोगिन्यधीश्वरी नंदगोप सुतम देवी पतिम में कुरुते नमः। जिन महिलाओं के विवाह में बाधा आती है उनको कात्यायनी देवी की आराधना करना और इस मंत्र का जाप कर लेना बहुत अच्छा लाभ देता है। और उसके साथ साथ यदि आप सुहाग सामग्री का दान करते हैं तो भी आपको बहुत अच्छा लाभ मिलता है। और आरोग्यता और सौभाग्य की प्राप्ति के लिए भी आज की तिथि में कोई भी व्यक्ति जो मैं मंत्र अब बताने जा रहा हूं उस मंत्र का जाप करे तो आपको आरोग्यता भी मिलेगी और सौभाग्य की वृद्धि भी होगी। यह मंत्र इस प्रकार है: देहि सौभाग्यमारोग्यम देहि में परमम सुखम रूपम देहि जयम देहि यशो देहि द्विषो जहि। अर्थात मुझे आ, माता मुझे आप सौभाग्य दें, आरोग्यता दें, परम सुख दें, रूप दें, जय दें, यश दें और काम क्रोध आदि शत्रुओं का नाश करें। तो इस तरीके से आज आप माँ कात्यायनी की आराधना करें, माँ कात्यायनी आपका कल्याण करेंगी। जय माँ कात्यायनी। नमस्कार। आज नवरात्र की सप्तमी तिथि है। आज आपको किस प्रकार से किस स्वरूप की आराधना करनी है ये जानकारी लेकर के मैं आपके पास आया हूँ। आज दुर्गा जी के सातवीं शक्ति, जिसे हम कालरात्रि के नाम से जानते हैं, उनकी आराधना की जाती है। नवरात्र के सातवें दिन में माँ कालरात्रि की उपासना का बहुत ही विशेष विधान है। इसके लिए ब्रह्मांड की समस्त सिद्धियों के द्वार खुलने लगते हैं। जो भी साधक इनकी साधना करता है, अपने महाविनाशक गुणों से शत्रु एवं दुष्ट लोगों का संहार करने वाली सातवीं दुर्गा का नाम कालरात्रि पड़ा। विनाशिका होने के कारण इनका नाम कालरात्रि माना गया। आकृति और सांसारिक स्वरूप में यह कालिका का अवतार यानी काले रंग की अपने विशाल केश राशि को फैला करके चारों भुजाओं वाली दुर्गा हैं, जो वर्ण और वेश में अर्धनारीश्वर शिव की तांडव मुद्रा में नजर आती हैं। इनकी आंखों से अग्नि की वर्षा होती है। एक हाथ में शत्रुओं की गर्दन पकड़ करके दूसरे हाथ में खड्ग तलवार से युद्ध स्थल में उनका नाश करने वाली कालरात्रि सचमुच ही अपने विकट रूप में नजर आती हैं। इनकी सवारी गंधर्व यानी एक गधा है, जो समस्त जीव जंतुओं में सबसे अधिक परिश्रमी और निर्भय होकर के अपनी अधिष्ठात्री देवी कालरात्रि को लेकर के इस संसार में विचरण निरंतर कर रहा है। कालरात्रि की पूजा नवरात्र के सातवें दिन में बहुत मन से करना चाहिए किसी भी साधक को। इसे कराली, भयंकरी, कृष्णा और काली माता का स्वरूप भी प्रदान है। लेकिन भक्तों पर उनकी असीम कृपा होती रहती है और उन्हें हर तरफ से रक्षा प्रदान करती हैं। संसार में कालों का नाश करने वाली देवी कालरात्रि ही है। भक्तों द्वारा इनकी पूजा के उपरांत उसके सभी दुष्ट दुख संताप भगवती हर लेती हैं, दुश्मनों का नाश करती हैं, आपके शत्रुओं का संहार करती हैं तथा मनोवांछित फल प्रदान कर उपासक को संतुष्ट करती हैं।
दुर्गा का सप्तम रूप कालरात्रि है, जिसे महायोगिनी महायोगीश्वरी कहा गया है। यह नागदौन औषधि के रूप में भी जानी जाती हैं। सभी प्रकार के रोगों से रक्षा करने के लिए, रोगों का नाश करने के लिए, सर्वत्र विजय दिलाने के लिए और मन मस्तिष्क के समस्त विकारों को दूर करने के लिए इस औषधि का प्रयोग हमारे यहाँ आयुर्वेद में बहुत अच्छे तरीके से किया जाता है। तो ये तो पूरी जानकारी थी कि आज आप सप्तमी तिथि में माता की किस प्रकार आराधना करें। अब मैं आपको आगे बताऊंगा कि किस विधि अनुसार आपको कौन से महाविद्या की साधना करनी है। नमस्कार, आज चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि है, अर्थात नवरात्र का आठवां दिन। आज अष्टमी तिथि में माँ दुर्गा की आठवीं शक्ति, जिन्हें हम महागौरी के नाम से जानते हैं, उनकी पूजा की जाती है। नवरात्र के आठवें दिन में महागौरी की उपासना का विशेष विधान हमारे शास्त्रों में बताया गया है। इनकी शक्ति अमोघ और सद्य फलदायिनी है। सद्य फलदायिनी मतलब तत्काल उसी समय आपको कुछ दिनों में ही उनकी उपासना का लाभ मिल जाता है। इनकी उपासना से भक्तों के सभी कल्मष धुल जाते हैं, पूर्व संचित पाप भी विनष्ट हो जाते हैं। नवरात्र के आठवें दिन आठवीं दुर्गा महागौरी की पूजा अर्चना और स्थापना की जाती है। अपनी तपस्या के द्वारा इन्होंने गौर वर्ण प्राप्त किया था, अतः इन्हें उज्जवल स्वरूप की महागौरी, धन ऐश्वर्य प्रदायिनी, चैतन्यमयी, त्रैलोक्य पूज्य मंगला, शारीरिक मानसिक संसारिक ताप को हरण करने वाली माता महागौरी का नाम दिया गया है। उत्पत्ति के समय ये आठ वर्ष की आयु होने के कारण नवरात्र के आठवें दिन से इनकी आराधना की जाती है या नवरात्र के आठवें दिन इनकी आराधना की जाती है। अष्टमी तिथि में इनकी आराधना करना किसी भी जातक को, किसी भी साधक को सुख और शांति देता है। अपने भक्तों के लिए यह अन्नपूर्णा स्वरूप बताई गई है हमारे शास्त्रों में, इसलिए इनके भक्तों को अष्टमी के दिन कन्या को पूजन कराना और पूजन करना, उसके साथ साथ सम्मान करते हुए महागौरी की कृपा प्राप्त करने का विधान मिलता है। यह धन, वैभव और सुख शांति के अधिष्ठाती देवी हैं। सांसारिक रूप में इनका स्वरूप जो है वो बहुत ही उज्जवल, कोमल, श्वेत वर्ण यानी सफेद रंग के स्वरूप का, रंग का सफेद वस्त्र धारण किए हुए, चतुर्भुज युक्त, एक हाथ में त्रिशूल है, दूसरे हाथ में डमरू लिए हुए गायन संगीत की प्रिय देवी बताई गई हैं, जो श्वेत वृषभ यानी बैल पर सवार होती हैं। मां महागौरी की आराधना से किसी प्रकार के किसी प्रकार के रूप और मनोवांछित फल को प्राप्त किया जा सकता है। उजले वस्त्र धारण किए हुए महादेव को आनंद देने वाली शुद्धता मूर्ति देवी महागौरी मंगलदायिनी है।
मां महागौरी को नवरात्रि के आठवें दिन उनका जो प्रिय भोग अर्पित करते हैं वह है नारियल। अर्थात आज की तिथि में आप सभी भक्तजनों को माता को नारियल का भोग अर्पित करना चाहिए। नारियल से बने हुए मिष्ठान का भोग आप अर्पित कर सकते हैं। किसी ब्राह्मण को और कुमारी कन्या को आज की तिथि में नारियल का दान देना, नारियल भेंट स्वरूप देना बहुत अच्छा बताया गया है। इससे संतान संबंधी समस्त परेशानियों, कष्टों का, दुखों का छुटकारा मिलता है, दुखों का निवारण होता है। अब मैं आपको बताता हूं कि मां महागौरी को आप अपने घर में औषधीय रूप में किस तरीके से पूजते हैं या उनको अपने घर में स्थान देते हैं। तुलसी के पौधे को तो आपने जरूर देखा होगा और निश्चित तौर पे नवरात्र के समय में संध्या काल में तुलसी के पौधे के आसपास आप संध्या वंदन भी करते होंगे, वहां दीपक भी लगाते होंगे। तुलसी हमारे सनातन परंपरा में बहुत विशेष स्थान रखती है और हर घर में अमूमन पाई जाती है। तो ये जो तुलसी देवी हैं, तुलसी देवी को ही माँ महागौरी का स्वरूप मानते हैं। आज की तिथि में यदि कोई व्यक्ति पूरी श्रद्धा के साथ माँ महागौरी की आराधना के साथ साथ तुलसी देवी की आराधना करता है, थोड़ा सा कच्चे दूध में जल मिला करके या गंगा जल मिला करके तुलसी के पेड़ में अर्घ देता है और संध्या काल में देसी घी का दीपक लगाता है, तो इससे आपको सुख समृद्धि के साथ साथ ऐश्वर्य के साथ साथ आरोग्यता की प्राप्ति होती है। अब मैं आपको बताता हूं कि आज की तिथि में, आज अष्टमी तिथि का लाभ लेने के लिए सर्वमंगलकारी आप कौन से मंत्र का जाप करें। इस मंत्र का जाप आपको कम से कम एक सौ आठ बार करना चाहिए। यदि संभव हो सके तो आप अपने परिवार के अन्य लोगों के साथ यानी अपने परिजनों के साथ बैठ करके इस मंत्र का जाप करेंगे तो आपको और ज्यादा लाभ मिलेगा। यह मंत्र इस प्रकार है: सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरणे त्र्यंबिके गौरी नारायणी नमोस्तुते। इस मंत्र का जाप कर लेने से किसी भी जातक को हर प्रकार के दुखों से, कष्टों से मुक्ति मिलती है। कल्याणदायिनी शिवा हो, सब पुरुषार्थों को सिद्ध करने वाली हो, शरणागत वत्सला, तीन नेत्रों वाली एवं गौरी हो, तुम्हें मैं नमस्कार करता हूं और आपसे मैं ये प्रार्थना करता हूं कि आप मेरे हर प्रकार के कष्टों से मुझे मुक्ति प्रदान करें। इस प्रकार इस प्रार्थना के साथ यदि आज की तिथि में आप देवी महागौरी की आराधना करते हैं तो निश्चित ही आपको अपने समस्त पापों और दुखों से मुक्ति मिलती है और मां दुर्गा का यह स्वरूप आपका कल्याण करता है। जय मां महागौरी।